जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि टैंग शैंग और सेवेंथ हेड फ्लेमन आपस में जीलो सिटी के अंदर लड़ रहे थे। वहीं लड़ते लड़ते अब सेवेंथ हेड फ्लेमन अपने रीसेंट पास को याद करता है, जिसमें उसके मास्टर उसे बीबी दोंग की मदद करने का ऑर्डर दे रहे थे और उसे जीलो सिटी में जाने का कह रहे थे। सेवेंथ हेड फ्लेमन बहुत खुश हो गया था, क्योंकि वो बहुत टाइम से सिर्फ़ अपने भाई के साथ ही लड़ाई कर रहा था और उसे अब किसी बड़ी लड़ाई में जाना था। और जीरो सिटी की लड़ाई के बारे में सुनकर वो बहुत खुश होकर यहाँ आने लगा था। लेकिन अब उसे टैंग शैंग से लड़ते हुए बहुत दिक्कत हो रही है। लेकिन अब वो हार नहीं सकता, इसलिए वो कहता है कि मैं तुमसे जीत कर ही रहूँगा। ऐसा कहकर वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और वो अपने ट्रू फॉर्म में आकर अब अपने हथियार के साइज़ को बढ़ा करके टैंग शैंग पर चारों तरफ़ से हमला करने लगता है और हमला करते करते उसका एक हमला टैंग शैंग को लग जाता है और टैंग शैंग दूर जाकर गिरता है। वो फिर तुरंत फिर से टैंग शैंग के पास आकर उस पर हमला करता है, लेकिन टैंग शैंग मौका पाकर बच जाता है और उनमें फिर से बैटल होने लगती है। वहीं हम फिर निंग रोंग रोंग को देखते हैं, जो अपनी सोल रिंग का यूज़ करके आसपास के अपने सभी दोस्त की पार को बूस्ट करने लगती है। मिस्टर दाई ब्लैक टाइगर से लड़ रहे थे और वो ब्लैक टाइगर को बहुत बुरी तरह से पीट रहे थे। वहीं अब मोटू भी अब आगे आता है और वो अब फिनिक्स की पार को यूज़ करता है और अपनी एट स्किल टेक्निक का यूज़ करके वो हार्ट किलिंग फिनिक्स चेन को बुलाता है। इस चेन का यूज़ करके वो विंड स्वॉट को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन विंड स्वॉट का चीफ अपनी तलवार से उसकी चेन को तोड़ने लगता है, लेकिन तभी वहाँ आसपास कई सारी चेन्स आ जाती हैं और विंड स्वॉट का चीफ परेशान हो जाता है। वहीं हम ऑस्कर को देखते हैं, जो मार्शल सोल हॉल के एल्डर से लड़ रहा था। मार्शल सोल हॉल के इस एल्डर का नाम जी यू है और ये एल्डर हुईलीना का भाई है। ऑस्कर ने अपनी क्लोन सॉसेज का यूज़ करके मिस्टर दाई की मार्शल सोल को कॉपी कर रखा था। वहीं ब्लैक टाइगर क्लैन, जो कि मिस्टर दाई से नहीं जीत पा रहा था, वो सोचने लगता है कि हेल वाइट टाइगर का अटैक और स्पीड बहुत ज़्यादा पावरफुल है और मैं इससे नहीं जीत पाऊँगा। वहीं मोटू भी विंड स्पॉट के चीफ को चेन से बाँध देता है। वहीं दूसरी तरफ़ जियो मौका पाकर लड़ाई से थोड़ा दूर हो जाता है और वहीं जीवू उसे देख लेती है। जीवू तुरंत जीयू से लड़ने जाती है और उस पर अटैक करने लगती है। तियानदो एम्पायर के एल्डर्स ये सब देखकर काफ़ी खुश हो रहे थे, क्योंकि जिन बच्चों को उन्होंने पाँच साल पहले देखा था, वो बच्चे आज इतने ताकतवर होकर वापस लौटे हैं। वहीं अब मिस्टर दाई और cat girl thorn of hell technique का यूज़ कर देते हैं और फाइनली वो ब्लैक टाइगर क्लैन की सोल पार को खत्म कर देते हैं। ये देखकर जिंगलो एम्पायर के एल्डर्स और मिस्टर दाई के भाई और पापा बहुत खुश होते हैं। लेकिन अभी भी टैंग शैंग सेवन हेड फ्लेमन से लड़ रहा है और सेवेंथ हेड फ्लेमन ने अब अपनी ड्रैगन वैन को एक्टिवेट कर लिया है और अब टैंग शैंग अपने हैमर की मदद से उनके ड्रैगन वैन से लड़ाई कर रहा है। उनके बीच बहुत आइकॉनिक लेवल की बैटल हो रही है, क्योंकि दोनों ही उम्दे दर्जे के वॉरियर हैं और उनमें से किसी का एक्सपीरियंस ज़्यादा है तो किसी की मेहनत ज़्यादा है।
उनकी लड़ाई में हेड फ्लेमन को गुस्सा आया हुआ था और वो हर जगह तबाही मचा रहे हैं और ऐसा लग रहा है मानो तांग शैंग हल्का पड़ रहा हो। लेकिन तभी हेड फ्लेमैन नीचे देखते हैं और पाते हैं कि मार्शल सोल हॉल की सेना मर रही है। उन्हें और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहते हैं कि तुम सब निकम्मे हो और अब मुझे ही कुछ करना होगा। ऐसा कहकर वो अब अपने सबसे पावरफुल अटैक को यूज़ करते हैं। वो अपने ड्रैगन को समन करते हैं और नाइन सोल टेक्निक का यूज़ करते हैं। इस टेक्निक का नाम किलर ऑफ़ एवरीथिंग है और इसका यूज़ करते ही आसमान में एक बहुत बड़ी फॉर्मेशन क्रिएट हो जाती है और आसपास उस फॉर्मेशन से बहुत ज़्यादा प्रेशर निकलने लगता है। अब फिर तैंग शैंग अपने हैमर को गायब करता है और उसके एक्शन से ऐसा लगता है मानो वो इसी पल का इंतज़ार कर रहा था। वो फिर तुरंत अपने ट्राइडेंट को बाहर निकालता है और कहता है कि मैंने अभी तक अपनी सोल पार इसी पल के लिए बचाई हुई थी। वो अपनी ट्राइडेंट का यूज़ करके उसको एक्टिवेट करता है और सी गॉड के ट्राइडेंट की सारी पार्ट समन करने लगता है। ये सीन बहुत ज़्यादा गूज़बम्प्स देने वाला है, क्योंकि अब तांग शंग पहली बार सी गॉड के ट्राइडेंट का यूज़ करने वाला है। अब इसके बाद फिर ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।